नमस्कार बच्चों, कैसे हो आप सब? तो छुट्टियों के बाद पुनः एक बार स्वागत है आपका हमारे चैनल Edu Villa Point में। और आज हम करने जा रहे हैं क्लास एट के साइंस की Worksheet नंबर तेरह। तो चलिए शुरू करते हैं आज की Worksheet. और आज की Worksheet में हमें नाइट्रोजन और नाइट्रोजन स्थिरीकरण के बारे में जानना है और सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक नाइट्रोजन चक्र को भी पढ़ना है। तो लेट्स स्टार्ट। आप जानते हो बच्चों कि वायुमंडल में अठहत्तर प्रतिशत नाइट्रोजन पाई जाती है, जो सभी सजीवों के लिए बहुत आवश्यक होती है। वायुमंडल में नाइट्रोजन गैस की सबसे अधिक अधिकता होने का मतलब है कि सबसे अधिक आवश्यकता भी इसी गैस की होती होगी, तो यह सजीवों के लिए बहुत आवश्यक होती है। नाइट्रोजन प्रोटीन, क्लोरोफिल, न्यूक्लिक अम्ल और विटामिन के यौगिकों का अहम और मुख्य अवयव है। मतलब कि नाइट्रोजन से ही हमें प्रोटीन मिलते हैं, क्लोरोफिल मिलता है, पौधों को न्यूक्लिक अम्ल और विटामिन भी मिलता है। लेकिन पौधे एवं जंतु वायुमंडलीय नाइट्रोजन का सीधा उपयोग नहीं कर सकते। हम नाइट्रोजन का डायरेक्ट उपयोग नहीं कर सकते, नाइट्रोजन के यौगिक का उपयोग कर सकते हैं। तो पौधों को नाइट्रोजन स्थिरीकरण क्रिया के द्वारा नाइट्रोजन मिलती है, मतलब कि नाइट्रोजन स्थिरीकरण प्रक्रिया के द्वारा पहले नाइट्रोजन का यौगिक बनता है, तब जाकर पौधे उसका उपयोग करते हैं, उस नाइट्रोजन को ग्रहण करते हैं। तो देखते हैं कि नाइट्रोजन स्थिरीकरण है क्या। वायुमंडलीय नाइट्रोजन का नाइट्रोजन के यौगिकों में बदलना जिन्हें आसानी से अवशोषित कर सके कौन? पौधे। इस क्रिया को नाइट्रोजन स्थिरीकरण कहते हैं। मतलब कि वायुमंडल में जो नाइट्रोजन होते हैं उन नाइट्रोजन को नाइट्रोजन के यौगिकों में बदलने का कार्य नाइट्रोजन स्थिरीकरण कर, कहलाता है। लेकिन यह कार्य करता कौन है? तो फलीदार पौधे जैसे बीन्स हो गए, मटर हो गया, चना हो गया, तो इस तरह के जो फलीदार पौधे हैं जिनमें फली लगते हैं, दाल वाले पौधे, तो उन पौधों वैसे वर्ग के पौधों की जड़ों में राइजोबियम नामक जीवाणु पाया जाता है। राइजोबियम एक जीवाणु है और यह पाया जाता है जो नाइट्रोजन के स्थिरीकरण में सहायता करता है। तो हमें दो फसलों के बीच एक फलीदार पौधों वाली फसल भी लगानी चाहिए खेतों में, जिससे कि खेत में नाइट्रोजन का स्थिरीकरण हो और बहुत ज़्यादा मात्रा में हमारे खेत में नाइट्रोजन के यौगिक बन जाएं। तब क्या होगा कि इसमें जो फसल लगेगी वह फसल काफ़ी उन्नति करेगी, काफ़ी लहलहाएगी और उसको उचित पोषक तत्व मिलेगा। तो आपने समझ लिया। और दूसरा काम होता है, कभी-कभी बिजली के कड़कने पर भी नाइट्रोजन का स्थिरीकरण होता है। तो दो प्रक्रिया है जिसकी वजह से नाइट्रोजन स्थिरीकरण होता है। एक है कि राइजोबियम नामक जीवाणु वातावरण के नाइट्रोजन को नाइट्रोजन यौगिक में बदल देता है, जिससे पौधे उसको ग्रहण करते हैं। और दूसरी प्रक्रिया की बिजली के कड़कने पर नाइट्रोजन का स्थिरीकरण होता है, मतलब नाइट्रोजन नाइट्रोजन यौगिक में बदल जाता है, जिससे कि पौधे उसे ग्रहण कर लेते हैं। अब आज हम नाइट्रोजन चक्र की सहायता से जानेंगे कि वायुमंडल में नाइट्रोजन की मात्रा कैसे स्थिर रहती है। तो अब देखिए, मिट्टी में उपस्थित जीवाणु और नीले हरे शैवाल वायुमंडल की नाइट्रोजन को नाइट्रोजन के यौगिक में बदल देते हैं। मतलब कि मिट्टी में जो जीवाणु होते हैं वह नाइट्रोजन यौगिक में बदल देते हैं और उनको पौधे ग्रहण करते हैं। यह नाइट्रोजन यौगिक मिट्टी में चले जाते हैं, मतलब कि जो जीवाणु नाइट्रोजन यौगिक बनाते हैं या मिट्टी में मिल जाते हैं। पौधों की जड़ों द्वारा यह नाइट्रोजन यौगिक पौधों के अन्य भाग तक चले आते हैं। वहाँ पर उनसे प्रोटीन और अन्य यौगिक बनते हैं। जब पौधे उसे सोखते हैं तो उससे अन्य वह प्रोटीन और अन्य यौगिक बनता है। जो भी जंतु इन पौधों को खाता है, यह नाइट्रोजन पादप प्रोटीन या अन्य यौगिक के रूप में उन तक पहुंचती है। फिर जो इन पौधों को खाता है यह उन तक पहुंचती है। और फिर जब यह मरते हैं, पौधा और जंतुओं की मृत्यु के बाद मिट्टी में उपस्थित जीवाणु और कवक इनके नाइट्रोजन अपशिष्ट को नाइट्रोजन यौगिक में बदल देते हैं। फिर जब ये मरते हैं तो इसको नाइट्रोजन यौगिक में दोबारा बदल दिया जाता है। तो जो नाइट्रोजन यौगिक यहाँ से चला था घूमकर फिर यहीं चला आया। फिर यहाँ पर क्या होता है कि जब ये नाइट्रोजन यौगिक में बदला जाता है तो पौधों द्वारा फिर से इसका उपयोग कर लिया जाता है। और कुछ विशेष जीवाणु नाइट्रोजन यौगिकों को, ये जो नाइट्रोजन यौगिक है इनमें और कुछ विशेष जीवाणु होते हैं जो नाइट्रोजन को गैस में बदल देते हैं और पुनः ये वायुमंडल में चली जाती है। तो ऐसे जो वायुमंडल से आई थी यह पुनः वायुमंडल में वापस हो जाती है, तो इसी को नाइट्रोजन चक्र कहते हैं। इस तरह से वायुमंडल में नाइट्रोजन की मात्रा लगभग स्थिर रहती है। तो अब इस नाइट्रोजन चक्र को देखिए, जैसे कि यहाँ देखिए, यह नील हरित शैवाल है जो नाइट्रोजन चक्र को स्थिरीकरण करता है, नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करता है, और यह राइजोबियम नामक जीवाणु है जो कि नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करता है। अब इस प्रक्रिया को थोड़ा हम स्पष्ट समझ लेते हैं, क्योंकि यहाँ पिक्चर स्पष्ट नहीं दिया हुआ है, और उसके बाद आपको नाइट्रोजन चक्र बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। ये देखिए, ये नाइट्रोजन चक्र की स्पष्ट तस्वीर है। यहाँ वायुमंडलीय नाइट्रोजन है और यह तड़ित द्वारा या बिजली चमकने से इस नाइट्रोजन का स्थिरीकरण मिट्टी में नाइट्रोजन यौगिक के रूप में हो जाता है, या फिर वायुमंडलीय नाइट्रोजन का जीवाणु एवं नीले हरे शैवाल द्वारा इसका स्थिरीकरण नाइट्रोजन यौगिक के रूप में मिट्टी में होता है। पौधे इस नाइट्रोजन यौगिक को ग्रहण करते हैं और अपने अंदर प्रोटीन और कुछ अम्ल बनाते हैं।
ये पौ, इन पौधों को जंतुओं द्वारा खाया जाता है या इंसानों द्वारा भी खाया जाता है। फिर अपने उत्सर्जन द्वारा जंतु जो उत्सर्जित का पदार्थ करते हैं, उत्सर्जन करते हैं, या फिर उनकी मृत्यु द्वारा पुनः नाइट्रोजन अपशिष्ट जो है नाइट्रोजन यौगिक के रूप में इन मिट्टी में मिल जाता है। और कुछ ऐसे जीवाणु होते हैं जो इन यौगिकों से नाइट्रोजन गैस बनाते हैं और जो कि नाइट्रोजन यौगिकों का गैसीय नाइट्रोजन में परिवर्तित करते हैं, जिससे कि यह पुनः वायुमंडल में आकर वापस लौट जाता है। तो इस तरह से यहाँ से जो नाइट्रोजन चला था घूम फिर कर पुनः वायुमंडल में आ जाना, यही नाइट्रोजन चक्र कहलाता है। तो आपने इसकी स्पष्ट तस्वीर देख ली। अब इसमें कुछ प्रश्न हैं, उन प्रश्नों का जवाब देखते हैं। जैसे कि पहला प्रश्न है यहाँ पर कि सेम और मटर फलीदार पौधे, पौधों की जड़ों में कौन सा जीवाणु पाया जाता है? तो इसका उत्तर है कि सेम और मटर फलीदार पौधों की जड़ों में राइजोबियम नामक जीवाणु पाया जाता है। उसके बाद प्रश्न दो है, नाइट्रोजन का स्थिरीकरण किन किन विधियों द्वारा होता है? तो इसका उत्तर है कि नाइट्रोजन का स्थिरीकरण निम्न विधियों द्वारा होता है। पहला, वायुमंडलीय नाइट्रोजन का जीवाणु एवं नीले हरे शैवाल द्वारा, और दूसरा तड़ित द्वारा नाइट्रोजन स्थिरीकरण। तो इन दो विधियों द्वारा नाइट्रोजन का स्थिरीकरण होता है और फिर वह नाइट्रोजन यौगिक में बदलता है। प्रश्न तीन है, सभी प्राणियों के लिए नाइट्रोजन क्यों आवश्यक है? तो इसका उत्तर है क्योंकि नाइट्रोजन प्रोटीन, क्लोरोफिल, न्यूक्लिक अम्ल और विटामिन के यौगिकों का मुख्य अवयव है। नाइट्रोजन से ही ये सारे होते हैं। यही कारण है कि सभी प्राणियों के लिए नाइट्रोजन आवश्यक है। और उसके बाद प्रश्न चार है, वायुमंडल में नाइट्रोजन की मात्रा कैसे स्थिर रहती है? नाइट्रोजन चक्र बनाकर स्पष्ट कीजिए। तो इसका उत्तर है कि वायुमंडल से कुछ जीवों द्वारा नाइट्रोजन नाइट्रोजन के यौगिक के रूप में, यहाँ कॉमा होगा, नाइट्रोजन के यौगिक के रूप में परिवर्तित किया जाता है, जिसे पौधे ग्रहण करते हैं और उन पौधों द्वारा वह अन्य जीवों तक पहुंचता है। उनके मरने के बाद पुनः कुछ जीवाणु नाइट्रोजन यौगिकों का अपघटन करके पुनः नाइट्रोजन में परिवर्तित कर वायुमंडल में वापस लौटा देते हैं। यह प्रक्रिया नाइट्रोजन चक्र कहलाती है। अब यहाँ नाइट्रोजन चक्र की तस्वीर है, आप इस तस्वीर को भी जरूर बनाइएगा। जब भी नाइट्रोजन चक्र से संबंधित प्रश्न होगा तो आप इस तस्वीर को बनाएंगे, कैसे वायुमंडल से नाइट्रोजन जीवाणुओं द्वारा नाइट्रोजन के यौगिक में परिवर्तित होकर मिट्टी में मिलता है, फिर तड़ित द्वारा नाइट्रोजन के यौगिक में परिवर्तित होकर मिट्टी मिलता है, पौधे इसको ग्रहण करते हैं, जंतु इन पौधों को खाते हैं, फिर अपने जंतु के अपशिष्ट या उनके मरने के बाद पुनः यह मिट्टी में मिल जाता है। उसके बाद कुछ जीवाणु होते हैं जिन नाइट्रोजन के यौगिकों को नाइट्रोजन के गैसीय रूप में परिवर्तित कर देते हैं और यह पुनः नाइट्रोजन वायुमंडल में चला जाता है। इस तरह से वायुमंडल में नाइट्रोजन बिल्कुल स्थिर रहता है और यही नाइट्रोजन चक्र कहलाता है। तो बच्चों ये थी आपकी आज की Worksheet और आज की Worksheet कंप्लीट होती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.